दोस्तों, मालदीव के राष्ट्रपति ने भारत को ज्ञान दिया, लेकिन उपहार देने जा रहे हैं चीन को। अगले सप्ताह चीन में उनकी यात्रा है और पूरा भारत और भारतीय जनता नहीं तो कम से कम हमारी मीडिया तो मुंह खोले मुइज़्ज़ु साहिब की चीनी यात्रा को देख रही है। असहाय होकर, निराश हताश होकर एक्सपर्ट बैठे हुए हैं सर पर हाथ रखकर। किंतु दोस्तों, हम ये कहते हैं कि भाई साहब, ये तमाशबीन बनने का क्या कारण है? अरे हम चीन के खिलाफ क्या कर सकते हैं, ये हमें कोई सोचने विचारने की जरूरत नहीं है। खुद मालदीव के लोगों ने हमें रास्ता दिखाया है। दोस्तों, आप स्वयं देख लीजिए, मालदीव में Protest हुए हैं चीन के खिलाफ। चीन को लोन शार्क कहा जाता है। लोग सड़कों पर उतर चुके हैं। चीन पहले आसान शर्तों पर कर्ज देता है और फिर ब्याज के रूप में देश की संप्रभुता को ही खरीद लेता है। ये बात जितनी हमें पता है उससे ज्यादा मालदीव के लोगों को जानकारी है इस बारे में। चीन में मुसलमानों के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है उसके बारे में भी मालदीव के लोगों को जानकारी है, तभी तो वो सड़कों पर उतरकर China आउट कैंपेन चला रहे हैं। तो हमारा पॉइंट दोस्तों यह है कि जब चीन की फंडिंग से भारत विरोधी India आउट कैंपेन चल सकती है, तो ये जो China आउट कैंपेन मालदीव में चल रही है, इसमें तो हमने पैसा अभी तक डाला भी नहीं है मान्यवर, हमने इसको उकसाया नहीं है। उसके बावजूद मालदीव के लोगों में चीन के खिलाफ विद्रोह की भावना है। ये आग अंदर ही अंदर राख में दबी हुई है, धधक रही है, सिर्फ हवा देने की जरूरत है। मुइज़्ज़ु साहेब जब चीन में होंगे, फोटो खिंचवा रहे होंगे, उसी समय, ठीक उसी समय माले में विरोध प्रदर्शन चीन के खिलाफ क्यों नहीं हो सकते? तो आप में से कुछ लोगों का कहना हो सकता है कि नहीं नहीं नहीं, ये भारत की फॉरेन पॉलिसी नहीं हो सकती, हम जैसे को तैसा के सिद्धांत का पालन नहीं करते, हमारे बड़े ऊंचे सिद्धांत हैं। तो हमने कहा ठीक है भैया जी, कौन सा हम ये कह रहे हैं कि Modi जी जाके मालदीव की सड़कों पर खड़े हो जाएं, झंडा लहराएं। अरे भाई साहब, मालदीव में ऑलरेडी लोग हैं जो चीन से परेशान हैं। हमें सिर्फ उनको याद दिलाना है भाई साहब कि आप चुनाव हारे बैठे हो, मुइज़्ज़ु साहब मौका दे रहे हैं तो उसका लाभ उठाइए। पार्लियामेंट्री चुनाव सामने खड़े हैं, जब India आउट कैंपेन की दम पर मुइज़्ज़ु साहिब चुनाव जीत सकते हैं, तो China आउट कैंपेन के दम पर उनको हराया क्यों नहीं जा सकता? डेमोक्रेसी का ज्ञान दे रहे थे मुइज़्ज़ु साहिब भारत को, टाइम्स ऑफ India को दिए गए इंटरव्यू में, तो उसी डेमोक्रेसी का मजा चीन को, मुइज़्ज़ु साहिब को क्यों नहीं चखाया जा सकता? लोकतंत्र है, विरोध प्रदर्शन करने का अधिकार सबको है। जो लेबर हैं वो मालदीव में पहुंचने तो दीजिए, चीन के प्रोजेक्ट चालू तो होने दीजिए। जब लोग देखेंगे कि चाइनीज लेबर उनके पेट पर लात मार रहे हैं, उनकी रोजी रोटी छीन रहे हैं, पूरा Maldives China आउट कैंपेन से धधक उठेगा। मुइज़्ज़ु साहब हैं, चीन जाने दीजिए, लेकिन अभी भी बाजी पलटी जा सकती है और Modi साहब में हमारा भरोसा बरकरार है। मुइज़्ज़ु साहब के आगामी चार पांच साल बड़ी मुसीबत से भरे होने वाले हैं, पक्की बात है।